Hello friends, let's crack UPSC पे आपका स्वागत है। चलिए आज देखते हैं, मैं बहुत ही अच्छी चीज़ लेके आया हूँ, ज़रूर सुनिएगा ये ऑडियो आर्टिकल। ठीक है, सफलता वर्सेस बहाना। बहुत से लोग सफल होते हैं, बहुत से लोग बहाना मार के सफल नहीं हो पाते हैं, तो उन्हीं के लिए लाया हूँ मैं जो लोग बहाना करते हैं हर चीज़ में। देखिए, दो तरह के लोग होते हैं। एक लोग वो होते हैं जो किसी भी परेशानी को अपॉर्चुनिटी मानते हैं, और एक वो लोग होते हैं जो बहाना करते हैं, मुझे ये नहीं हो सकता, मुझसे ये नहीं कर सकता, मैं ये नहीं कर सकता, वगैरह वगैरह। तो उन्हीं के लिए ये ऑडियो आर्टिकल मैं लाया हूँ, ध्यान से सुनिएगा और अपने जीवन में इसे इम्प्लीमेंट करिएगा। ठीक है, चलिए, तो बहाना, सबसे पहले हम बहाना क्वेश्चन कर रहा है सफलता से। ठीक है, तो बहाना क्या होता है, देखिए, मुझे उचित शिक्षा लेने का अवसर ही नहीं मिला। बताइए, मुझे उचित शिक्षा लेने का अवसर ही नहीं मिला। अरे भैया, सफलता को देखो, उचित शिक्षा का अवसर फोर्ड मोटर्स के मालिक हेनरी फोर्ड को भी नहीं मिला था। मिला था क्या भैया? नहीं मिला था ना। तो फिर अब बहाना बोलता, बचपन में ही मेरे पिता का देहांत हो गया। सो सैड भैया, बचपन में ही तुम्हारे पिता का देहांत हो गया, चलो ठीक है। सफलता क्या है? प्रख्यात संगीतकार ए आर रहमान के पिता का भी देहांत बचपन में हो गया था। इसका मतलब क्या है? मतलब वो भी तो प्रख्यात हुए ना भैया। हाँ, चलिए, बहाना अगला क्या बोलता है, मैं अत्यंत गरीब हूँ, बहुत ही गरीब घर से हूँ। सफलता बोलता है, पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम भी तो गरीब घर से थे। चलिए कोई बात नहीं। मैं बचपन से ही अस्वस्थ हूँ। भैया, ऑस्कर विजेता अभिनेत्री मर्ली मैटलिन भी बचपन से ही बहरी थी, अस्वस्थ थी। समझते हैं आप, इनके बारे में आप जानते ही होंगे। ठीक है, बेनो जेपनिन 100% ब्लाइंड ऑफिसर्स आईएफएस 2015। और क्या बोलूँ मैं आपको, बेनो जेपिन के बारे में देखिए, 100% ब्लाइंड ऑफिसर है, आईएफएस ऑफिसर है 2015 के, देखिए जाकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहाना, बहाना बोलता है, मेरे साइकिल पर घूमकर आधी ज़िंदगी गुजार दी है, उसके पास तो गाड़ी है। भैया सफलता बड़ा मुंह चढ़ा के बोलता है इस बार। निरमा के करसन भाई पटेल, उन्होंने भी तो साइकिल पर निरमा बेचकर आधी ज़िंदगी गुजारी है।
चलिए, बहाना बोलता है, एक दुर्घटना में अपाहिज होने के बाद मेरी हिम्मत ही चली गई। दुर्घटना में अपाहिज होने के बाद मेरी हिम्मत चली गई। वाह, प्रख्यात नृत्यांगना सुधा चंद्रन, उनके पैर नकली है, समझ रहे? चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। फिर बहाना बोलता है, मुझे बचपन से ही मंदबुद्धि कहा जाता है। <laughs> थॉमस अल्वा एडिसन को भी मंद, बचपन में मंदबुद्धि कहा जाता था भाई। बहाना फिर बोलता है, मैं इतनी बार हार चुका हूँ, अब हिम्मत ही नहीं होती। अब्राहम लिंकन हम्म पंद्रह बार चुनाव हारने के बाद भी राष्ट्रपति बने हैं। मुझे बचपन से ही परिवार की जिम्मेदारी उठानी पड़ी। लता मंगेशकर, उन्हें भी तो बचपन से परिवार की जिम्मेदारी उठानी पड़ी थी।